पता नहीं हमारे ही नसीब खराब थे जो तुम्हारे जैसी बहू हमारे पल्ले पड़ गई किसी काम का खाना नहीं बनाना था रोटी देखो तेड़ी मेड़ी और दाल है तो बिलकुल नमक मिर्च मसाले हैं ही नहीं लोग कहते हैं नई बहू आए तो बढ़ियां बढ़ियां पकवान खाने को मिलेंगे पर यहां ऐसा कुछ नहीं है माजी मैं दूसरी रोटी बना कर लाती हो पता नहीं मैं इतनी कोशिश करती हो फिर भी बढ़ियां खाना नहीं बना पाती और बिमला कैसी हो अच्छा बहू से सेवा करवा रही हो आओ सरला ठीक हूँ मैं बस जिन्दगी कट रही है क्यूं क्या हुआ तो मैंसे क्यूं बोल रही बोलू ना तो और क्या करूं ये देखो रोटी बहू ने बनाई है किसी काम का खाना नहीं बनाती है ये क्या इसे देख कर तो लग रहा है बहू ने रोटी नहीं कोई नक्षा बना दिया है किसी दिन तुम मेरे घर आना मैं दिखाऊंगी मेरी बहू बहू बहुत ही बढ़ियां खाना बनाती है ऐसा खाना कि उंगलियां चाटते रह जाओ तुम्हारा पेट भर जाएगा पर तो बढ़ियां है अगर घर में बहू अच्छी आ जाए तो समझो घर स्वर्ग बन जाता है गौरी सास की बातों को सुनकर कमरे में आ जाती है और फूट फूट कर रोने लगती है रोते रोते उसकी आँख लग जाती है गौरी मेरी बच्ची तुने मुझे याद किया दिमर्जी कोशिश कर लो मैं वैसा खाना नहीं बना पाती जैसा सासुमा चाती है मैं क्या करू मा मैं तुम्हें एक जादूई मंत्र बताती हूँ तुम खाना बनाने से पहले तीन बार इस मंत्र को बोलना तुम्हारे सामने बढ़ियां और स्वादिश्ट खाना बनकर तय यार हो जाएगा लेकिन तुम्हें एक बात याद रखनी होगी अगर इस मंत्र को तुम्हारे अलावा किसी और को पता चला तो इस मंत्र का जादू खत्म हो जाएगा और जिसको खाना बनाना आता होगा वो खाना बनाना भूल जाएगा मामा इस बात का हमेशा ध्यान रख तेरे ससुर्जी और केशव के आने का समय हो रहा है। तेरे ससुर्जी और केशव के आने का समय हो रहा है। अच्छा खाना बनाती है। इस मंत्र को तीन बार बोलते ही खाना बनकर तयार हो जाता है क्यों ना मैं भी इस मंत्र को बोलकर अपनी सास, ससुर और पती को खुश कर दूँ वैसे वो तो मैं जब जाओंगी तब करूँगी अभी क्यों ना एक कब चाय बना कर देख लू, मा को भी दूँगी इस चादूई मंत्र की चाय अरे, ये मंत्र बोलने के बाद तो चाय बनकर तयार ही नहीं हुई ऐसा कैसे हो सकता है भावी ने जब इस मंत्र को बोला था तो खाना बनकर तयार हो गया था जरूर मेरी आंखों का धोखा होगा इतनी देर में तो मैं खुदी चाय बना लूँगी अरे, चाय कैसे बनाते हैं मुझे याद क्यों नहीं आ रहा मुझे तो कुछ भी याद नहीं आ रहा ताल, चावल, रोटी ये सब कैसे बनता है कहीं इस मंतर की वज़े से मैं खाना बनाना तो नहीं भूल गई पिंकी फूट फूट कर रोने लगती है इतनी देर में मा और गौरी भी रसोई में आ जाती है पिंकी, क्या हुआ तो रसोई में खड़ी रो क्यों रही है कुछ चाहिए था तो गौरी को बोल देती कहीं कोई चोट पर रिखाई नहीं दे रही फिर रो क्यों रही है क्या हुआ अदिदी, आप रो क्यों रही हो आपको कुछ चाहिए तो मैं बना देती हूँ आप मुझे बोलो बाबी मुझे माप कर दो, मुझे से बहुत बड़ी भूलो गई मैंने आपके जादोई मंत्र को सुन लिया था और उसे बोल कर मेरे सोई में चाहिए बनाने लगी पर मुझे खाना बनाना याद नहीं आ रहा मुझे लग रहा है मैं खाना बनाना भूल गई हूँ जादोई मंत्र, जादोई खाना में कुछ समझ नहीं पा रहे हूँ ये सब क्या हो रहा है माजी, मैं आपको सब बताती हूँ गौरी अपनी सास को सारी सच्चाई बताती है जिसे सुनकर उसकी सास की आँखों में आसुआ जाते है सारी गलती मेरी ही है अगर मैं गौरी को मा की तरह प्यार देती और खाना बनाना सिखाती तो शायद आज ये सब नहीं होता मुझे माफ कर दो गौरी बहू गौरी बाबी मुझे माफ कर दो मुझे अपनी भूल का पच्टावा है गौरी अब तुम्हें इस मंत्र की कोई जरूरत नहीं तुम्हें मेरी तरह प्यार करने वाली इतनी अच्छी सास जो मिली है अपने घर में हमेशा खुश रहना मेरा अशिरवात हमेशा तुम्हारे साथ है पिंकी को भी सब कुछ याद आ जाता है कुछी दिनों में गौरी भी अपनी सास से बहुत अच्छा और बढ़ियां खाना बनाना सीख जाती है रामपुर नामक गाउं था उस गाउं में गीता नाम की एक औरत अपने पती राहूल और अपने बेटे गोपाल के साथ रहती थी वो तीनों अपनी जिंदगी में बहुत खुश थे गोपाल की उम्र विवायोग्य हो गई थी अजी सुनिये मैं कल जिस शादी में गई थी वहां मेरे रिष्टेदार की बेटी गोपी को देखा बड़ी सुन्दर और सुशील लड़की है बहुत सुन्दर दिखती है और कामकाजी भी है मैं सोच रही हूँ कि हमारे गोपाल के साथ उसकी शादी करा देते है ये कहकर गीता अपने बेटे की ओड़ देखती है क्या तुम गोपी से शादी करोगे? ये सुनकर गोपाल ने भी अपने मा के फैसले पर सहमती दिखाई फिर गोपाल और गोपी की बहुत धूम धाम से शादी हो गए विदाई के वक्त गोपी के पिता ने गीता से कहा देखो गीता जबसे तुम्हारी भावी गुजरी है तबसे मैंने गोपी को बहुत प्यार से बाला है इससे कुछ काम करना नहीं आता है तुम इसे बड़ी सावधानी से और प्यार से सिखा देना अगर वो कुछ गल्ती करे तो माफ कर देना गोपी के पिता ने रोते हुए ये सारी बातें गीता से कही भाई साहब आप ये सब क्यों बोल रहे है गोपी मेरी बेटी की तरह है बहु नहीं है आप बिलकुल निश्शिंत रहे है मैं बहुत खुश हूँ इसके बाद गोपी ने अपने पिता जी का हाथ पकड़ कर कहा पिता जी मैं जा रही हूँ ध्यान रखेगा अपना और सेहत का खयाल रखेगा और जब भी चाहेंगे आप मुझसे मिलने आ जाएगा अपना दाई तो आपने पूरा किया है गोपी के पिता ने उसे चुप कर आया और विदा कर दिया जैसे ही बहु घर में दाखिल हुई सभी परिवार के लोग बहुत खुश हुए कुछ दिन ऐसे ही बीद गए गोपी बहुत अच्छा खाना पकाने लगी परिवार के सभी लोग उसके खाने की तारीफ करते थे तुम खाना तो बहुत स्वादिष्ट बनाती हो पर तुम बहुत कम खाना खाती हो इतना कम खाना खाऊगी तो तुम्हारे पिताजी तुम्हें देखकर क्या बोलेंगे कुछ नहीं एक दिन गोपी अपने मन पसंद पकवान चिकन करी बना रही थी उस वक्त घर वाले कोई भी घर में नहीं थे उसने अपने खाने को टेबल पर परोसा और सोचने लगी हे भगवान बस परिवार वालों के बारे में सोच के कि वो क्या सोचेंगे आज तक मैं कम खाना खाती आई हूँ पर आज तो घर में कोई नहीं है मैं पूरा खाना खाऊंगी उसने अपने आप से काहा और सारा पकवान खा गई ओ, हे भगवान, बहुत दिनों के बाद मैंने इतना खाना खाया है पर डकार और सांस फूलने की वज़े से वो यहां वहां चलने लगी इसी बीच परिवार के सभी लोग वहां गए गोपी को इस हाल में देख कर उन्होंने पूछा अरे बहु, तुम्हें क्या हो गया है? कुछ नहीं हुआ सासुमा, जरा सा पेट में दर्थ है, इसी लिए चल रही हूँ कुछ दवाई खालो, समझी? ये कहकर वो अंदर चली गए धन्यवाद भगवान, वो सब अभी आए, अगर थोड़ी देर पहले आते तो मैं पकड़ी जाती कुछ दिन के बाद गोपी का पति गोपाल कुछ फल लेकर आया ये देख कर गोपी खुद से कहने लगी अरे मेरे मन पसंद फल लाए है, मैं सब खा जाओंगी मुझे फल बड़े पसंद है, वाँ गोपी को नींद आ रही थे, फिर भी वो आज जगी रही और वो किच्चन में जाकर सारे फल खाने लगी और सारे फल उसने खाकर खत्म कर दिये उसने एक भी फल नहीं छोड़ा अगले दिन उसकी सासुमा ने गोपी से कहा गोपी, कल गोपाल बहुत सारे फल लाया था कहां है वो सब, फल देखा है क्या तुमने मुझे नहीं मालूम सासुमा, मैं भी डून रही हूँ मुझे लगा आप नहीं चुपा रखे हैं शायद अरे, मैं क्यों चुपाऊंगी, मुझे मालूम नहीं है कि फल कहां है ये कहकर गोपी की सास वहां से चली जाती है उसे दिन गीता ने सब के लिए बिर्यानी बनाई और गोपी को बिर्यानी की सुगन धा रही थी अरे, वाँ, सासुमा तो बहुत स्वादिष्ट खाना पकाती है बिर्यानी से भी बहुत अच्छी खुश्पा रही है मैं इसे खाने के लिए बेचैन हो रही हूँ अगर वो सब खाकर सब खत्म कर दे और मेरे लिए नहीं छोड़ा तो मैं क्या करू जब वो ये सोच रही थी कि अच्छानक से सासु आ गए गोपी, मैंने सब के लिए बिर्यानी बनाई है पासवाली गली में एक छोटी सी जन्म दिन की पार्टी है वहाँ से मैं अभी आती हूँ तुम अपने ससुरजी और गोपाल को खाना परोस देना, समझी? ठीक है सासुमा, आप आराम से चाहिए, मैं सब देख लूँगी जैसे ही उसकी सासुमा घर से चली जाती है गोपी ने एक बड़ी सी थाली निकाली और उसमें जल्दी से बिर्यानी परोस कर जल्दी-जल्दी खाने लगी जब गोपी खा रही थी, तब देखा कि थोड़ी सी बिर्यानी बची हुई है तब सोचा कि दूसरी बार फिर से खाऊंगी जब सब सो जाएंगे तब मैं इसे चुपके चुपके खाऊंगे हाँ मुझे ऐसा ही करना होगा नहीं तो मैं पकड़ी जाऊंगी और सब सोचेंगे कि मैं बहुत खाती हूँ जब ऐसा सोची रही होती है एक कुट्टा बाहर जोर जोर से भौँखने लगता है कुट्य को भॉखते हुए सुना तो थोड़ी सी बिर्यानी थाली पर छोड़ कर वा बाहर निकर गई कुट्टे को उसने बची हुई बिर्यानी दी और जब कुट्टा बिर्यानी खा रहा था तब गोपी ने पानी का घड़ा लिया और दर्वाजा बंद करके वहां से चली गई अंदर कुत्ते ने सारी बिर्यानी खा ले, कुत्ते को बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं मिला तो घर के अंदर ही उसने सारा सामान, बर्तन इधर उधर कर दिये और कुछ बर्तन तो तूट भी गए दूसरी तरफ गोपी घर के बाहर एक तरफ छिपकर खड़ी थी और अपनी सास के आने का इंतजार कर रही थी जैसे ही उसने देखा कि उसकी सासु मा रही है, वो घर के पास गई जैसे कि उसको कुछ पता ही नहीं था और दर्वाजा खोला, तो कुट्टा जल्दी से घर से बाहर निकला ये कुट्टा अंदर कैसे आ गया, तुम कहा थी, हे भगवान इस कुट्टे ने अंदर क्या क्या किया होगा गीता गोपी के साथ अंदर जाती है और देखती है कि बरतन इधर उधर बिखरे हुए और बिर्यानी का बरतन खाली देखा, तो वह चिंते थो पड़ी और कहने लगी हे भगवान, मैंने बिर्यानी बड़ी मुश्किल से बनाई थी, कुट्टे ने सब खराब कर दिया तुम कहा गई थी बहु जबाब दो अरे सासुमा, घर में पानी नहीं था, मैं पानी लानी गई थी, मुझे मालूम नहीं था कि ये हो जाएगा जब वापस आई तो देखा, कि कुट्टे ने सारी बिर्यानी खराब कर दी थी, वो ये कहकर रोने धोने का डाटक करने लगी कोई बात नहीं, चलो छोडो, अगली बार जब तुम बाहर जाओ, तो दर्वाजे पर ताला लगा कर जाना, समझी गोपी ने इस बात के लिए अपनी सासुमा से माफी मांगी, अभी तुम्हारे ससुर जी और गोपाल आने वाले हैं, चलो, खाना पकाते हैं उस दिन रात को जब सब लोग सो गए, तो गोपी उठी और किचन में जाकर बाकी बची हुई बिर्यानी खाने लगी, अचानक उसे हिचकी आने लगी गोपी ने पानी पीने के रिए जैसे ही ग्लास उठाया, ग्लास जमीन पर गिर गई, उस आवाज को सुनकर गोपी की सासुमा जाक गई और रसोई में पहुचे, तब गोपी के हाथ में बिर्यानी देखकर आश्यर चकित हो गई, गोपी सोचने लगी, अब क्या करूँ, प मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है कि ये क्या हो रहा है, मुझे सब ससच बताओ, सब खाने का सामान कैसे गायब हो रहा है, बताओ, तब गोपी ने जोजो हुआ सब बताया, ये सुनकर गीता ने कहा, कि तुमने फिर पहले ऐसा क्यों कहा कि तुम कुछ खाती ही नहीं हो, सा भगवान हमें बचाए, मुझे भी खाने का बड़ा शौक है, नहीं सासुमा आप तो चतुर हैं, उस दिन आपने खुद खाना बनाया और खुद ही खा गई, और छिपचिप कर खाया सारा खाना, मैंने सब देखा था, ये भगवान तुमने सब देख लिया, किसी से कहना नही मैं भी तुम्हारे बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताऊंगी, ठीक है, ये बात हम अपने बीच में ही रखेंगे, ताकि किसी को भी कुछ पता न चले, इस बीच दोनों के पती वहाँ पर पहुँच गए, गीतो और गोपी दोनों को देख कर चौक गए, ये देख कर गी